दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel E and info ITI पर। दोस्तों, एक बड़ी वैकेंसी, बहुत ही खूबसूरत वैकेंसी, भारत सरकार की वैकेंसी, हिंदुस्तान के किसी भी राज्य का कोई भी कैंडिडेट इस फॉर्म का आवेदन कर सकता है। इसके लिए कोई भी फीस नहीं है और ना ही ये फॉर्म ऑनलाइन है, लेकिन निश्चित रूप से ये फॉर्म गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है। भारत सरकार के इंस्टीट्यूट में आप ITI करके अनुदेशक बन सकते हैं। कैसे बनेंगे इसके लिए CITS भी मस्ट नहीं है। पूरी डिटेल करूं उससे पहले दोस्तों, अगर मेरे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरीके की video ITI, CTI, NSTI, apprentice, government job और हायर एजुकेशन के लिए बहुत ही अच्छी अच्छी वीडियो प्लस इलेक्ट्रॉनिक्स की क्लासेस, बहुत सारी चीज़ें आपको इस चैनल से मिल जाएंगी। आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं अपना मेन जो हम लोगों का सब्जेक्ट है। सब्जेक्ट यानी 19 जनवरी 2023 का ये लेटर है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की टोटल 14 पोस्ट है। कहाँ पर है मैं आपको बता दूं कि हिंदुस्तान में जो दिव्यांगों के भारत सरकार के वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर चलते हैं, जैसे NSTI Mumbai, NSTI Hyderabad, NSTI Kanpur, इस तरह के जगहों पे उसी कैंपस के अंदर ये कॉलेज चलते हैं, जिनका नाम पहले VRC था। VRC मतलब vocational vocational rehabilitation centre for the handicapped, अब उसका नाम बदल दिया गया है। दोस्तों आप सब्जेक्ट में देख पा रहे हैं कि 14 पोस्ट ऑफ वोकेशनल इंस्ट्रक्टर। इसमें थोड़ा मैं आप लोगों को हर चीज़ डिटेल करते चलूँगा। टोटल 14 पोस्ट है, जिसमें 5 पोस्ट अनरिजर्व्ड है, 2 पोस्ट OBC की है, 3 पोस्ट SC की है, 2 पोस्ट ST की है एंड 2 पोस्ट EWS की है। टोटल 14 पोस्ट है। तो इसके अलावा जो भी एडिशनल इन्फो है मैं आपको दे देता हूँ। इसके अलावा आपको कोई भी डाउट होता है तो मेरे Telegram group E and info ITI को ज्वाइन कर लीजिए, तो वहाँ से आप मेरे साथ वार्तालाप कर सकते हैं, आपके जो सवाल हैं उसके जवाब मिल सकते हैं। अपने Telegram Group का जो लिंक है वो मैं यहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हूँ। यह पूरी तरीके से ऑफलाइन वैकेंसी आप देख रहे हैं। इसको कैसे आपको भरना है, कहाँ पे फॉर्म भेजना है, वो सारी चीज़ें मैं बता दे रहा हूँ। वीडियो स्किप करेंगे तो वो सारी चीज़ें आप नहीं मिल पाएगी। तो मैं शुरू करता हूँ सीधे इसेंशियल क्वालिफिकेशन से, जो इस जॉब के लिए, यह जॉब पूरी तरीके से परमानेंट है और गवर्नमेंट जॉब है। तो इसके लिए जो क्वालिफिकेशन है वो मैं आपको बता दूं कि कक्षा 10 पास रहने चाहिए आप, किसी भी राज्य से आप ITI किए हुए होने चाहिए या अप्रेंटिस किए हुए होने चाहिए, साथ में चाहिए 3 साल का अनुभव।
तीन साल का एक्सपीरियंस चाहिए, प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस। इसके अलावा अगर आपने ITI भी किया है, अप्रेंटिस भी किया है तो बेस्ट है। उसके साथ अगर आपने CTI किया है तो वो जब नियुक्ति होगी या जो इंटरव्यूज़ होंगे, टेस्ट होंगे, उसमें आपको वरीयता मिलेगी। लिखा हुआ है यहाँ, preference will be given to the candidate trained in CTI। CTI मतलब सेंट्रल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट से अगर आपने इंस्ट्रक्टर का कोर्स किया है तो प्रेफरेंस दिया जाएगा, न कि ऐसा नहीं कहा गया है कि ये आपके पास होना ही चाहिए, ऐसी बात इसमें नहीं कही गई है। तो इसके लिए ITI वाले लोग भी फॉर्म भर सकते हैं। अगर कॉमर्स ट्रेड के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको ग्रेजुएट होना है या diploma, certificate in commercial secretariat practice, या डिज़ायरेबल में आप देख लें कि अगर इसके अलावा आपने डिज़ायरेबल कोई कोर्स किया है तो उसमें 40 वर्ड पर मिनट की टाइपिंग है, 80 वर्ड पर मिनट का शॉर्ट हैंड है। अगर आपने ये चीज़ कर रखा है तो बेस्ट है। ऐसा इसमें नहीं बताया गया कि ये रहेगा तो ही आप फॉर्म भरेंगे, अगर है तो बेटर है, चांसेस थोड़ा सा बढ़ जाते हैं। दोस्तों उम्र की बात कर लेते हैं, आपकी उम्र 30 साल होनी चाहिए। अगर गवर्नमेंट जॉब छोड़ करके इस जॉब को आप अप्लाई कर रहे हैं तो ऐसे कंडीशन में आपकी उम्र 35 साल होनी चाहिए। महिलाएं भी इस फॉर्म को भर सकती हैं। Whether women are eligible, yes. Job आपकी परमानेंट है, टोटल पोस्ट 14 है। अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको फॉर्म, ये चीज़ मैंने पहले ही बता दी है। और हाँ, सैलरी की बात कर लेता हूँ। सैलरी आपको सेवेंथ पे कमीशन के अनुसार लेवल सिक्स में आपको रखा जाएगा, जिसकी सैलरी पैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर के एक लाख बारह हज़ार चार सौ होगी। और गवर्नमेंट के जो भी, सेंट्रल गवर्नमेंट के जो भी नॉर्म्स होंगे उसके अनुसार चीज़ें आपको अवेलेबल होंगी। उसके बाद मैं आपको बताता हूं कि आप कैसे इस फॉर्म को भरेंगे, कहाँ भेजेंगे। टोटल छः सेंटर है और हिंदुस्तान के छः सेंटर जैसे बेंगलोर है, चेन्नई है, हावड़ा है, हैदराबाद है और रांची है और मुंबई है। इधर ये सेंटर लिखा हुआ है। ये जो देख पा रहे हैं आप, national career service centre for differently abled, ये यही है कि भारत सरकार का ये कॉलेज है दिव्यांगों के लिए, वहाँ पर आपको ट्रेनिंग या अनुदेशक वहाँ पर बनना है। कैटेगरी मैंने पहले ही बता दिया था। अब मैं बताता हूँ कि इस फॉर्म को आप डालेंगे कैसे। अपने सारे डॉक्यूमेंट्स जो आपका रहेगा उस सारे डॉक्यूमेंट्स की फ़ोटोकॉपी आपके पास रहेगी। ए फोर साइज़ पे आपका सीवी या बायोडेटा या रिज्यूम जिसको कहते हैं आपका वो रहेगा। उसमें आप नाम, अपना पिता का नाम, address, mobile number, email ID, अपना एजुकेशनल क्वालिफिकेशन सीरियल वाइज में वन टू थ्री फोर फाइव जितना भी आपका डॉक्यूमेंट्स होगा उसी क्रम में आप उस पेपर के पीछे लगाएंगे। पेपर को फोल्ड करेंगे, एक ए फोर साइज़ का लिफाफा लेंगे यानी इन्वलप, उसके अंदर डॉक्यूमेंट्स को डाल करके इस एड्रेस पे भेज देंगे। देखिए दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है application to be addressed to, यानी कि एप्लीकेशन आपको यहाँ पर भेजना है। उस लिफाफे के अंदर अगर मैं मानूं कि अगर आप बेंगलोर के लिए फॉर्म भर रहे हैं और आरएसी के लिए भर रहे हैं, रेफ्रिजरेटर एंड एयर कंडीशनिंग के लिए, और एससी कैटेगरी के हैं, अनरिजर्व्ड एक है और एक एससी के लिए है, तो अनरिजर्व्ड जो है वो जनरल मैकेनिक के लिए है। फॉर्म भर रहे हैं तो लिफाफे के अंदर रहेगा to the Shri Umashankara K N head of office, उसके बाद ये पूरा डिटेल आप डाल देंगे, लास्ट में कर्नाटका 560058 लिख देंगे। तो इस तरीके से सभी सेंटर के, और नीचे जाएंगे तो जितने भी सेंटर का मैंने नाम लिया था, चेन्नई, हैदराबाद, कोलकाता, सब आपको मिल जाएगा। ये देख पा रहे हैं आप, ऐसे ही सारा एड्रेस मिल जाएगा। लास्ट में एड्रेस है, उसी एड्रेस पर आपको पोस्ट करना है। यहाँ पर एक बार फिर से अगर आप देख पाएँ तो जैसे आप ड्रेस मेकिंग के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो ड्रेस मेकिंग के लिए ये एड्रेस है। इस तरीके से आप अपना सब लगा करके भेज देंगे। दोस्तों कोई भी अगर ईडब्ल्यूएस के लिए भी पोस्ट है, अगर आपके अंदर कोई डाउट्स है, कुछ भी आपको परेशानी होती है, तो मेरे Telegram Group में ज्वाइन करके वहाँ से आप मुझसे अपने क्वेश्चन के आंसर ले सकते हैं। और बहुत ही अच्छी वैकेंसी है। सब लोग सोचेंगे सीटें इतनी कम है, क्यों भरें, कैसा है, सही है कि नहीं है, गवर्नमेंट है कि प्राइवेट है, तो मैंने पूरी बात बता दिया हूँ। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि इस नोटिफिकेशन को खुद आप देखें, पढ़ें, तो इसको आप मेरे Telegram Group से वहाँ पे ज्वाइन होके मैं वहाँ पे सेंड कर दे रहा हूँ, डाउनलोड कर सकते हैं। कुछ भी इसमें फेक नहीं है, जो कुछ भी है ओरिजिनल है। चौदह पोस्ट है, परमानेंट पोस्ट है, भारत सरकार की जॉब है। हिंदुस्तान का कोई भी कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकता है, पुरुष हो या महिला हो। कंडीशन नीचे जो शर्तें हैं वो अप्लाई हैं और बहुत ही अच्छी जॉब है दोस्तों। एक बार फिर से आप सभी को शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट न्यूज़ के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।